रांची से ही बड़ी खबर अपने दर्शकों को बताया, सेना की जमीन से जुड़े घोटाला मामले में ताजा जानकारी आ रही है। IAS छवि रंजन ने ED से समय की मांग की है, पेश होने के लिए दो सप्ताह का समय मांगा है। बता दें आपको कि सेना जमीन घोटाला मामले में आरोपी हैं छवि रंजन। 21 अप्रैल को पूछताछ के लिए ED ने समन भेजकर इन्हें तलब किया था, लेकिन इन्होंने दो सप्ताह का समय मांगा है। क्या जानकारी है पूरे मामले की, सहयोगी चंदन से जानते हैं। चंदन, IAS छवि रंजन ने दो सप्ताह का समय मांगा है ED से पूछताछ के लिए उपस्थित होने को लेकर, क्या जानकारी है इस बारे में?
देखिए, बिल्कुल ED ने आईएएस ऑफिसर छवि रंजन को सम्मन देकर 21 तारीख को ED दफ्तर में पूछताछ के लिए उपस्थित होने को कहा था, लेकिन इसी मामले में अब आईएएस ऑफिसर छवि रंजन की तरफ से ED से वक्त की मांग की गई है। दो हफ्ता का वक्त मांगा गया है उपस्थित होने के लिए, उसके लिए उन्होंने अपने तर्क दिए हैं और वक्त की मांग की है। अब ये देखना होगा कि छवि रंजन की तरफ से दो सप्ताह का वक्त मांगा गया है, ED इसको किस रूप में लेती है, कितने दिनों की मोहलत उपस्थित होने के लिए देती है, पूछताछ के लिए कितने दिनों बाद छवि रंजन को ED दफ्तर जाना होता है, क्योंकि इससे पहले छवि रंजन के आवास पर रेड हुई थी और इसके साथ साथ रांची के साथ साथ अन्य जगहों पे भी कई ठिकानों पे रेड हुई थी और उस रेड के बाद ही ये नोटिस उन्हें दिया गया है।
बिल्कुल, तो क्या लग रहा है IAS छवि रंजन ED के सवालों का जवाब तैयार कर रहे होंगे? जब वो डीसी के तौर पर राजधानी में तैनात थे, जिस समय का ये घोटाला बताया जा रहा है, उससे जुड़ी तमाम जानकारियां जुटा रहे होंगे, किस तरह से सवालों का सही जवाब दिया जाए?
जाहिर सी बात है कि जब भी इस तरह अगर ED का सम्मन है या किसी तरह की कार्रवाई होती है तो उस पे उससे जुड़े लोग अपने त, अपने तरीके से, चाहे वो आ, कानूनी राय लेना हो, कानूनी तौर पे पूरी चीज़ों को पुख्ता करना हो या अन्य चीज़ें हो, उसके लिए टाइम लेते हैं। और इस स्वाभाविक है, बहुत संभव है कि छवि रंजन भी इस मामले में अपने का, आ, तरीके से अपने आ, करीबी लोगों से, अपने आ, जो उनके कानूनी विशेषज्ञ होंगे, जो उनके कानूनी सलाहकार होंगे, उन सारे चीज़ों से, उन सभी लोगों से जानकारी हासिल करेंगे, कानूनी राय लेंगे और उसके बाद वो ED के सामने उपस्थित हो सकते हैं।
चलिए, बने रहे हमारे साथ चंदन। तो IAS छवि रंजन ने पूछताछ के लिए उपस्थित होने को लेकर ED से दो सप्ताह का और समय मांगा है।